हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solutions की और गिरावट देखने को मिली। कल ही इसके संकेत भी मिल रहे थे एमएसीडी को जब हमने इंडिकेटर लगाया था। सबसे पहली बात अगर देखें, जब ये यहाँ पर था, आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो आप देख सकते हैं कि तब भी मैंने बोला था कि गिरावट आ सकती है। यहाँ पर बोला था कि एक जो स्ट्रेंथ है उसके अंदर कमी जो है यहाँ पर आ रही है। तो टेक्निकल चार्ट की अगर बात करें तो लग रहा था कि एक जो है वीकनेस का संकेत दिख रहा था, लेकिन अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आती है, सरप्राइजिंगली न्यूज़, तो मतलब कि इसके अंदर तेज़ी आ सकती है। मतलब कि सरप्राइजिंगली पॉजिटिव न्यूज़ अगर आती है तो मतलब कि एक तेज़ी आ सकती है। लेकिन अगर, क्योंकि अगर देखें तो न्यूज़ का भी जो है इफेक्ट पड़ सकता है। लेकिन टेक्निकल चार्ट की अगर बात करें सब ये इंडिकेटर की, तो वो कहीं ना कहीं संकेत दिख दे रहे थे कि ये नीचे आने की संभावना इसकी हो सकती है। आज हज़ार रुपये के आसपास इसने क्लोजिंग दी है। तो हम आगे देखेंगे कि इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस क्या हो सकते हैं। और कई बार मैंने बोला है कि जो सपोर्ट और रजिस्टेंस है वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। आज अगर देखेंगे तो जो इसका फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट है उसी के आसपास इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की। जैसे कि यहाँ पर से अगर जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो रैली आई थी तकरीबन ये जहाँ तक मुझे याद है सात सौ बीस रुपये के आसपास ये रैली स्टार्ट हुई थी। ऊपर में बारह सौ छियालीस के आसपास गया था ये, मतलब कि बारह सौ चालीस बारह सौ पचास के आसपास। तो तकरीबन जो है पाँच सौ बीस रुपये के आसपास की रैली आई थी। अगर उसका फिफ्टी परसेंट देखेंगे तो ढाई सौ रुपये या फिर दो सौ साठ रुपये के आसपास का लेवल होता है। अगर इसको ये बारह सौ चालीस बारह सौ पचास में से अगर माइनस करेंगे दो सौ साठ को, तो तकरीबन जो एक लेवल निकल कर आ रहा है वो जो है नौ सौ नब्बे रुपये से लेकर, मतलब कि एक रेंज की अगर बात करें तो नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये का जोन है। ये जो है अभी इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया है। तो ये अभी जो है एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के आसपास ही खड़ा है ऐसा लग रहा है। लेकिन अगर इसको तोड़ता है तो कहाँ तक जा सकता है वो भी हम देखेंगे। अब इसके अंदर अगर बाउंस बैक आता है वो तो कहाँ जा सकता है वो भी देखेंगे और कुछ इंडिकेटर्स भी लगाएंगे। सबसे पहले तो अगर आप देखें आज के दिन की कारोबार की बात, तो डिलीवरी वॉल्यूम जो है काफ़ी अच्छा इसके अंदर दिख रहा है। आज भी देखेंगे तो बीस लाख की डिलीवरी उठी है, हज़ार रुपये के आसपास का शेयर है और आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने रुपए की इसके अंदर जो है आ, कितने रुपए की खरीदारी हुई है। बीस लाख शेयर की जो है खरीदारी हुई इसके अंदर आज के दिन की बात करें डिलीवरी वॉल्यूम, वो भी फिफ्टी परसेंट के आसपास का। और अब देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट, तो आज के दिन हुआ क्या, सवेरे जो है अच्छा खासा इसके अंदर मोमेंट था, ग्यारह सौ बीस रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया। यहाँ पर इसने हाई क्यों बनाया, रजिस्टेंस क्यों फेस किया, इसके बारे में भी हम आगे देखेंगे। कल भी इसके ऊपर हमने बोला था, चर्चा की थी। उसके बाद एक देखें तो लगातार एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन रहा ग्यारह सौ रुपये के आसपास, एक हज़ार अस्सी के आसपास, लेकिन दोपहर के बाद जो है एक गिरावट आई। और ये हो सकता है कि मार्केट के अंदर एक तो मतलब कि कल एमएसीडी के अंदर भी अगर देखेंगे तो एक जो है हल्का सा बेरिश क्रॉसओवर हुआ था। तो पहले ही जो है कुछ मतलब कि टेक्निकल चार्ट के ऊपर बात करें तो कुछ मतलब कि संकेत दिख सकते हैं इसके अंदर, जैसे कि कल एमएसीडी के अंदर इसने जो है बेरिश क्रॉसओवर कर दिया था। साथ ही साथ आज मार्केट के अंदर भी करेक्शन रहा। और आज अब देखें आगे वीकली चार्ट के ऊपर, कई बार मैंने बोला है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ये जो जोन है नौ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का है, जो कि नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये का जो एक सपोर्ट है उसी के आसपास अभी ये काम कर रहा है। तो यहाँ पर इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है जिस प्राइस के ऊपर अभी ये है, और 10-15 रुपये ऊपर नीचे भी रख सकते हैं बिकॉज ऑफ वॉलेटिलिटी। कभी कभी मतलब कि जो सपोर्ट हो यहाँ पर दिख रहा दिखता है उससे 10-15 रुपये ऊपर या नीचे से मतलब कि ये सपोर्ट वहाँ पर ये ले सकता है, क्योंकि कुछ इंट्राडे की अगर बात करें तो वॉलेटिलिटी रहती है मार्केट में। वैसे लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है। और पिछली बार भी हमने इसके ऊपर चर्चा की थी। वीकली चार्ट के ऊपर अब थोड़ी सी जो है बड़ी मूविंग एवरेज लगाई है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे 50 वीक की मूविंग एवरेज अभी ये 1136 के आसपास है, उसके अंदर भी जो है थोड़ा बहुत चेंजेस होते हैं, ये प्राइस के अंदर मूवमेंट आती है, ऊपर नीचे आता है। तो अभी ये 1136 के आसपास है, वहीं पर जो है पिछले तीन हफ्तों से अगर आप देखेंगे तो ये इसी लेवल के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। आज की अगर हाई की बात करें, बिल्कुल उस लेवल के थोड़ा सा वहाँ से थोड़ा सा नीचे इसने जो है वहाँ पर इसने रेजिस्टेंस फेस किया। और आई क्लियरली से कि यहाँ अगर इस लेवल को पार करता है और प्रीवियस उसके बाद जो है ये इसने प्रीवियस जो ये हाई बनाया था उसको पार करता है, तब इसके अंदर जो है तेज़ी की संभावना आ सकती है। अदरवाइज या तो प्रॉफिट बुकिंग या तो कंसोलिडेशन रह सकता है। अब अगर देखेंगे वीकली चार्ट के ऊपर और बड़ी मूविंग एवरेज लगाई, तो जैसे कि आप देखें तो ये ऊपर की लाइन जो है वो हंड्रेड वीक की मूविंग एवरेज चौदह सौ रुपये के आसपास है, दो सौ वीक की मूविंग एवरेज तेरह सौ रुपये के आसपास है। तो मतलब कि अगर तेज़ी आने की, अगर कुछ मतलब कि पॉजिटिव न्यूज़ आता है या फिर मार्केट के अंदर मार्केट का साथ रहता है, तो मतलब कि ये यहाँ तक आने की इसकी संभावना रह सकती है। अब हो सकता है कि वहाँ तक जाने में मतलब कि अगर ये वहाँ पर जाता भी है तो एक वक्त लग सकता है। और ये तो मतलब कि एक रजिस्टेंट की बात करें तो रजिस्टेंट इसको कहाँ पर मिल सकता है, अगर ऊपर जाता है तब की बात है, मतलब कि ऊपर जाता है तो तो की बात है। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं, सबसे पहली बात डेली चार्ट के ऊपर 200 दिनों का मूविंग एवरेज, इसके बारे में भी मैंने बोला काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जो है एक मूविंग एवरेज रह सकता है, बड़ा मूविंग एवरेज है, 200 दिनों का मूविंग एवरेज। पहले इसके ऊपर आया, फिर यहाँ पर मैंने बोला था कि इसको रिटेस्ट करने आ सकता है, रिटेस्ट भी किया, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आया, यहाँ पर काफ़ी कंसोलिडेशन हुआ कहीं काफ़ी दिनों के उसके ऊपर। कल इसके ऊपर जाने की कोशिश की, एक लग रहा था कि थोड़ी सी स्ट्रेंथ में जो है एक वापस स्ट्रेंथ जो है वो आ रही है, लेकिन आज के दिन जो है बाजार के अंदर भी करेक्शन रहा और साथ साथ ये जो 200 दिनों का मूविंग एवरेज है ये एक मतलब कि वापस से कल भी अगर आप देखेंगे तो इसके ऊपर ये जो ज़्यादा नहीं जा पाया। आज भी अगर देखेंगे तो इसके ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर जो 50 वीक का मूविंग एवरेज है उसके आसपास एक रजिस्टेंस फेस किया और वहाँ धड़ाम से एक जो है नीचे आ गया। और ये हज़ार रुपये तक आने की संभावना इसके अंदर लगी रही थी। पिछली बार भी अगर देखेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर इसने जो एक सपोर्ट लिया था उस लेवल के आसपास जो है थोड़ा सा उसके नीचे इसने सपोर्ट लिया है। फिलहाल हम देखें डेली चार्ट के ऊपर अब इसका 21 दिन का मूविंग एवरेज ये जो है नौ सौ छियासी के आसपास आ चुका है। तो जब तक इसके ऊपर ये है तब तक जो है ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ बनी हुई है। अगर इसको तोड़ता है तो साढ़े नौ सौ रुपये से लेकर सवा नौ सौ और नौ सौ रुपये ये जो है तीन इसके एक सपोर्ट जोन इसके हो सकते हैं, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जो इसका रिट्रेसमेंट की अगर बात करें कि अगर 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट, जैसे कि ये 980 से हज़ार का लेवल है, अगर इसको तोड़ता है तो उसके बाद जो है ये ये 66 परसेंट का रिट्रेसमेंट है, जो कि वो जो लेवल है नौ सौ रुपये के करीब करीब आता है। In the round figure number देखें तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, तो ये लेवल इसके लिए जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है। लेकिन उससे पहले भी कुछ इसको सपोर्ट मिल सकता है, जैसे कि हमने बात की, एक तो ये नौ सौ पचहत्तर रुपये का लेवल जो है, जो कि वहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था। अभी हमने वीकली चार्ट के ऊपर देखा, जैसे कि एक सेकंड आपको बता दें, यहाँ पर है ये नौ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का जोन है, उसके बाद साढ़े नौ सौ, फिर नौ सौ बीस, नौ सौ पच्चीस और उसके बाद देखें तो नौ सौ रुपये का जोन। और ये सब बात हो रही है शॉर्ट टर्म की अगर देखें अब, क्योंकि कई लोग इसके अंदर जो है शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, इंट्राडे के अंदर भी जो है कई लोग इसके अंदर काम करते हैं, हमें कई कमेंट्स भी आते हैं। और तो हमने ये जो है इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज और फिफ्टी दिनों का मूविंग एवरेज दोनों ही देखा, और अभी भी ये जो है ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अगर बाजार संभलता है तो ये इक्कीस दिन का जो मूविंग एवरेज है वहाँ पर ये संभल सकता है, दस पंद्रह रुपये ऊपर नीचे रख सकते हैं, यहाँ पर इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। नौ सौ पचहत्तर रुपये का जो जोन है, पिछली बार वहाँ पर इसने रजिस्टेंट लिया था, उसको तोड़कर अब ये ऊपर आया तो वहाँ पर इसको मतलब कि इसी लेवल के आसपास सपोर्ट मिल सकता है। अब देखते हैं एम ए सी डी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा सा जूम कर कर आपको दिखाए तो यहाँ पर आप देखिए तो कल के दिन ही अगर आप देखें ये जो बार है ये छोटे बन रहे थे, कल अगर देखिए तो इसने एक हल्का सा रेड कलर का बार बनाया था, आज वो बार थोड़ा सा बड़ा हुआ है और ये बेरिश क्रॉसओवर है वो थोड़ा सा मतलब कि बड़ा हुआ है यहाँ पर। तो कल ही जो है कहीं ना कहीं ये एक करेक्शन की संभावना यहाँ पर दिख रही थी। और इसके ऊपर भी हम जो है डेली अब चार्ट के ऊपर चर्चा करेंगे, मतलब कि एम ए सी डी का इंडिकेटर भी डेली लगाएंगे। कल दोपहर को भी लाइव मार्केट के ऊपर भी हमारी इसके ऊपर चर्चा होगी। अगर आपके इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना हमारे चैनल को। अब यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि पिछली बार भी मैंने बोला था कई दिनों से बोलिंजर बैंड का ये जो इंडिकेटर है काफ़ी यूजफुल रह सकता है। इसका भी अगर मिडल लाइन अगर देखें नौ सौ अस्सी के आसपास आया है तो यहाँ पर जो है ये इसको सपोर्ट मिल सकता है। ऊपरी लाइन अगर देखें तो बारह सौ चौहत्तर के आसपास है, वहाँ पर इसको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है अगर तेज़ी आती है तब की बात है। फिलहाल तो सपोर्ट की बात करते हैं क्योंकि इसके अंदर आज गिरावट आई है, तो इस लेवल के आसपास जो है इसको सपोर्ट मिल सकता है। और अगर ये कंसोलिडेशन थोड़ा सा और खींचता है तो इसी जोन एक, एक ये रेंज में रह सकता है, ऊपरी लाइन और मिडिल लाइन की अगर बात करें, बोलिंजर बैंड की बात करें तो। आगे देखते हैं वीकली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर भी अगर देखेंगे काफ़ी दिनों बाद ये जो है वीकली चार्ट के ऊपर बोलिंजर बैंड लगाया है, तो यहाँ पर भी इसका जो ऊपरी लाइन है इसके अंदर आया है प्राइस। आज की अगर बात करें तो ऊपरी लाइन जो है एक हज़ार और छियालीस के आसपास है और आज के दिन की बात करें तो एक हज़ार के आसपास इसने जो है क्लोजिंग दी है। और डेली चार्ट के ऊपर अब इसके आर एस आई देख लेते हैं तो फिफ्टी फोर के आसपास आया है, काफ़ी कूल डाउन हुआ है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो काफ़ी ओवरबोट था, उसके बाद यहाँ पर आया, फिर काफ़ी दिनों से यहाँ पर एक जो है एक ही मतलब कि एक रेंज में ये बना हुआ था आर एस आई। आज जो है इसके अंदर भी थोड़ी सी गिरावट आई क्योंकि इसके अंदर भी सात परसेंट की गिरावट आई है शेयर के अंदर, तो फिफ्टी फोर के आसपास आ चुका है। तो न्यूट्रल कंडीशन लग रही है, ना ओवरबोट ना ओवर सोल्ड अभी आर एस आई की सिर्फ बात करें तो। अब हज़ार रुपये का प्राइस है तो इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन देख लेते हैं, काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। शॉर्ट टर्म की बात करें तो अभी भी जो है इसका सपोर्ट अब जो है थोड़ा सा करीब दिख रहा है, जो कि नौ सौ पचहत्तर रुपये से लेकर एक बिगर रेंज की अगर बात करें, अब ये जो हज़ार रुपये का जो जोन है वो भी एक अच्छा खासा सपोर्ट है, लेकिन फिर भी अगर देखें नौ सौ पचहत्तर से नौ सौ का जो जोन है, पहला इसका सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा है, उसके बाद देखें तो नौ सौ पचास, उसके बाद देखें तो नौ सौ पच्चीस का जोन और उसके बाद देखें तो नौ सौ रुपये का जोन। तो ये सभी सपोर्ट एरिया के ऊपर आप नजर रख सकते हैं। अब रजिस्टेंस की बात करें तो कि अगर बाउंस बैक आता है इतनी गिरावट के बाद कल के दिन या परसों के दिन, तो मतलब कि कहाँ तक जा सकता है। तो पहला इसका जो रजिस्ट्रेशन एरिया एकदम से नज़दीकी अगर बात करें तो वो दिख रहा है एक हज़ार और तीस रुपये के आसपास का जोन। उसके बाद अगर देखेंगे एक हज़ार और सत्तर का प्राइस, क्योंकि यहाँ पर है दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज इस प्राइस के आसपास, और अगर इसको पार करता है तब जो है ये ग्यारह सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ बीस रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर आप नजर रख सकते हैं। ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की। तो आज के वीडियो में इतना ही। कल लाइव मार्केट के इस लाइव मार्केट के ऊपर इसके ऊपर चर्चा होगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.